Hey my beautiful viewers, welcome to mt kitchen. आज की रेसिपी है Fish Curry. थोड़ी सी मेथी, ज़ीरा, थोड़े से सरसों के बीज, इन तीनों को छोटी सी आंच पर भून लीजिए। मेथी को थोड़ा कम ही लीजिए, जलने मत दीजिए। आधा नारियल का पाउडर, थोड़ी सी इमली, लाल मिर्च बीस, तीन लहसुन की कलियाँ, वन एंड हाफ टेबल स्पून धनिया, एक टेबल स्पून हल्दी का पाउडर और भुना हुआ ज़ीरा, मेथी और सरसों के बीज, एक कटा हुआ प्याज, इन सबको मिलाकर पेस्ट कर लें। आपका पेस्ट कितना नाजुक बनेगा, आपकी करी उतने ही मज़ेदार बनेगी। एक पैन लें। पैन गरम होने के बाद थोड़ा सा तेल लें, थोड़े से करी लीव्स, एक बड़ी कटी हुई प्याज, अच्छे से मिला लें। पाँच कटी हुई हरी मिर्च, छोटा सा कटा हुआ टमाटर, अच्छे से इन सब चीज़ों को मिला लें। पेस्ट मिला लें। आपको करी जितनी गाढ़ी चाहिए उतना आप पानी मिला ले सकते हैं। स्वाद अनुसार नमक, अच्छे से मिला लें। ये देखिए हमारी फ़िश, ये देखिए फ़िश है। मैंने यहाँ पे इसे पूरी तरह से अच्छे से क्लीन कर लिया है। जब करी अच्छे से उबल आने लगेगी तब फ़िश के टुकड़ों को एक एक करके डाल दीजिए। अच्छे से मिला लीजिए।
चार से पाँच मिनट तक ढककर धीमी आंच पर पका ली। देखिए, यहाँ पे हमारी फ़िश पककर रेडी हो चुकी है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो like, share, subscribe. Stay home, stay safe.